दोस्तों, अगर आप भी चाहते हैं कि इस बार टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का फाइनल भारत पाकिस्तान के बीच हो तो हमारी इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। दोस्तों, सुपर ट्वेल्व में एक के बाद एक सुपरहिट मुकाबले खेले जा रहे हैं और टॉप फोर की रेस में बने रहने के लिए सभी टीमें एड़ी चोटी का जोर लगा रही हैं। दोस्तों, टूर्नामेंट में पाकिस्तान की टीम का प्रदर्शन सबसे बेहतर दिख रहा है और अभी के हालातों को देखते हुए उनका सेमीफाइनल में जाना लगभग तय दिख रहा है। वहीं दूसरी तरफ भारतीय टीम को अभी भी अपने पहले जीत की तलाश है, लेकिन दोस्तों पाकिस्तान को आज अपने तीसरे मुकाबले में अफगानिस्तान से कड़ी टक्कर मिली है और अभी भी ये तय नहीं हुआ है कि इस ग्रुप टू में कौन सी टीम सबसे पहले सेमीफाइनल के लिए क्वालिफाई करेगी। ऐसे में दोस्तों अफगानिस्तान और पाकिस्तान के बीच में मैच की highlights तो आपको बताएंगे ही, लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है इस बार टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में कौन सी टीम जीतेगी, नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा। दोस्तों, शुक्रवार को दुबई इंटरनेशनल स्टेडियम में पाकिस्तान और अफगानिस्तान की टीम आमने सामने थी और दोनों ही टीम पिछला मुकाबला जीतने के बाद यहां पहुंची थी। दोस्तों, मैच में अफगानिस्तान के कप्तान मोहम्मद नबी ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने का फैसला किया, लेकिन उनका ये फैसला उनकी टीम पर ही भारी पड़ गया और अफगानिस्तान की टीम पहले पावर प्ले में ही धराशायी होते दिखी। दोस्तों, पाकिस्तान के लिए शाहीन अफरीदी ने गेंदबाजी की शुरुआत की, वहीं हजरतुल्लाह जजाई और मोहम्मद शहजाद ओपनिंग करने के लिए आए, लेकिन दूसरे ही ओवर में गेंदबाजी करने आए इमाद वसीम ने हजरतुल्लाह जजाई को खाता खोलने का भी मौका नहीं दिया और अफगान टीम को पहला झटका लग गया। वहीं दोस्तों, इसके बाद मोहम्मद शहजाद ने शाहीन अफरीदी की गेंद पर एक शानदार चौका जड़कर आक्रामक रुख अख्तियार करने की कोशिश की, लेकिन शाहीन ने जबरदस्त वापसी करते हुए उसी ओवर की चौथी गेंद पर मोहम्मद शहजाद का विकेट झटक अफगान टीम को डबल झटका दे दिया। दोस्तों, इसके बाद कप्तान असगर अफगान बल्लेबाजी करने के लिए मैदान पर पहुंचे। दोस्तों, एक तरफ जहां अफगान की टीम विकेट खोए जा रही थी, वहीं दूसरी तरफ उनके बल्लेबाज हवाई शॉट खेलने से बाज नहीं आ रहे थे। दोस्तों, चौथे ओवर में इमाद की पहली गेंद पर गुरबाज तो वहीं चौथी गेंद पर अफगान ने भी गगनचुंबी छक्का जड़ते हुए सत्रह रन बटोरे। लेकिन दोस्तों, अफगानी टीम का अटैक ज्यादा देर तक नहीं चल सका, क्योंकि पांचवें ओवर में हरिस रऊफ ने कप्तान असगर अफगान का विकेट झटक लिया और अफगानिस्तान ने तीसरा विकेट गंवा दिया। लेकिन दोस्तों, उसी ओवर की आखिरी गेंद पर नए बल्लेबाज करीम जनत ने हवाई फायर करते हुए धमाकेदार छक्का जड़ा और अफगानिस्तान की टीम पांच ओवर के बाद तीन विकेट खोकर उनतालीस रन पर पहुंची। पर अगले ही ओवर में अफगान टीम ने गुरबाज को भी गंवा दिया, जिसके बाद टीम पर काफी प्रेशर बढ़ गया। लेकिन दोस्तों, जन्नत अलग ही मूड में बल्लेबाजी कर रहे थे। उन्होंने हसन अली के ओवर की दूसरी और छठी गेंद पर दो जबरदस्त चौके जड़ अफगानिस्तान का स्कोर पावर प्ले के बाद उनचास रन तक पहुंचा दिया था। दोस्तों, बेशक पाकिस्तान की टीम ने चार विकेट निकाल लिए थे, लेकिन अफगानिस्तान की टीम आठ रन प्रति ओवर से रन बना रही थी और अब दसवें ओवर में अफगानिस्तान ने अपना पांचवा बल्लेबाज करीम जन्नत का भी विकेट गंवा दिया। जन्नत पंद्रह रन बनाकर इमाद वसीम का शिकार बने और दसवें ओवर के बाद अफगानिस्तान की टीम पैंसठ रन पर पांच विकेट गंवा चुकी थी। दोस्तों, इसके बाद फिर तेरहवें ओवर में नजीबुल्लाह जादरान भी बाईस रन बनाकर लेग स्पिनर शादाब खान का शिकार हुए और छिहत्तर रनों पर छह विकेट गंवाकर अफगानिस्तान की पारी लड़खड़ाते दिख रही थी। लेकिन दोस्तों, यहीं से मोहम्मद नबी और गुलबदीन नईब का पराक्रम शुरू हुआ। दोनों ही बल्लेबाजों ने एक के बाद एक चौके छक्कों की झड़ी लगा दी और पाकिस्तानी गेंदबाजों को बैकफुट पर ढकेल दिया। दोस्तों, दोनों ही बल्लेबाज आक्रामक मोड में बल्लेबाजी कर रहे थे और दोनों ने मोर्चा संभालते हुए पाकिस्तानी गेंदबाजों पर धावा बोल दिया। दोस्तों, सत्रहवें ओवर के बाद अफगानिस्तान का स्कोर छह विकेट खोकर 104 रन था और इसके बाद ऐसी धुनाई हुई कि पाकिस्तान के गेंदबाज ये सपने में भी नहीं भूल पाएंगे। दोस्तों, अट्ठारहवें ओवर में गेंदबाजी करने आए हसन अली की लाइन और लेंथ दोनों बल्लेबाजों ने ऐसी बिगाड़ी कि उनके पास वापसी का कोई मौका ही नहीं बचा। पहली गेंद पर छक्का, दूसरी गेंद पर चौका, तीसरी गेंद पर और चौथी गेंद पर दो रन और पांचवी गेंद पर फिर एक शानदार चौका जड़ते हुए हसन अली के एक ही ओवर में नबी और गुलाबदीन ने इक्कीस रन ठोक डाले और एक ही ओवर में ये मैच पूरी तरीके से बदल गया। दोस्तों, अट्ठारहवें ओवर के बाद अफगानिस्तान का स्कोर 125 रन पहुंच चुका था और दोनों यही नहीं रुके। अगले ही ओवर में हारिस रऊफ की गेंद को आड़े हाथों लेते हुए उन्नीसवें ओवर में पंद्रह रन जड़ दिए और स्कोर 140 पहुंचा दिया। दोस्तों, जहां एक समय अफगानिस्तान टीम के लिए 100 रन बनाना भी मुश्किल लग रहा था, उस टीम ने 20 ओवर के बाद छह विकेट के नुकसान पर एक सौ सैंतालीस रन बना डाले। दोस्तों, नबी और गुलाबदीन दोनों ने ही सर्वाधिक पैंतीस रन बनाए। दोस्तों, 145 रन के जवाब में पाकिस्तान के बल्लेबाजों ने सदी हुई शुरुआत की और अफगानिस्तान के स्पिनरों की गेंदों को रिस्पेक्ट देकर खेला। दोस्तों, जैसा कि उम्मीद था, अफगान टीम ने पहले ओवर से ही स्पिन के साथ आक्रमण करना शुरू कर दिया। जहां पहले ओवर में मुजीबुर रहमान ने गेंदबाजी की कमान संभाली, वहीं दूसरे ओवर में मोहम्मद नबी भी गेंदबाजी करने पहुंच गए। लेकिन दोस्तों, दूसरे ही ओवर में मोहम्मद रिजवान ने अपने हाथ खोलते हुए नबी की गेंद पर शानदार छक्का जड़ दिया और टीम पर से दबाव कम करने की कोशिश की। वहीं दोस्तों, दूसरी छोर से मुजीब काफी बेहतर गेंदबाजी कर रहे थे और उन्होंने दूसरे ही ओवर में रिजवान को पवेलियन भेजकर पाकिस्तान टीम को पहला झटका दे दिया। और दोस्तों, इसके बाद बाबर आजम का साथ देने क्रिच पर आ गए थे फखर जमान और आते ही उन्होंने आक्रामक रुख अख्तियार कर लिया था। दोस्तों, मोहम्मद नबी को रिमांड पर लेते हुए फखर ने चौथे ओवर की पांचवी गेंद पर एक चौका और छठी गेंद पर गगनचुंबी छक्का जड़ दबाव कम करने की कोशिश की और पाकिस्तान का स्कोर पांच ओवर में इकतीस रन हो चुका था। दोस्तों, यहां से टीम को जीत के लिए नवासी गेंदों में एक सौ सत्तर रनों की जरूरत थी और अभी भी पिच पर बाबर आजम मौजूद थे। इसे देखते हुए ये कहा जा सकता है कि अभी भी अफगानिस्तान को मैच में वापसी करने के लिए आजम का विकेट दो से तीन ओवरों के अंदर ही लेना होगा, नहीं तो अगर बाबर आजम जम जाते हैं तो वो इस मुकाबले में एक तरफा कर देंगे और पाकिस्तान की टीम ये मुकाबला आसानी से अंत तक जीत जाएगी। लेकिन दोस्तों, अभी भी अफगानिस्तान के पास वापसी का मौका होगा क्योंकि उनके पास राशिद खान का स्पेल बाकी रह रहा है और उनके चारों गेंदबाज इस मैच की दशा और दिशा दोनों ही तय करेंगे। अगर राशिद चार ओवर में एक या दो विकेट हासिल करने में कामयाब हो जाते हैं तो ये मैच निश्चित रूप से बीस ओवर तक चला जाएगा और फिर इस मैच का फैसला अंतिम कुछ ओवरों में हो सकता है। लेकिन अगर पाकिस्तान के बल्लेबाजों ने राशिद को संभाल कर खेल लिया फिर उनके लिए मुकाबला जीतने में मुश्किलें नहीं आएंगी। ऐसे में दोस्तों, आपको क्या लगता है दोनों में से कौन सी टीम ये मुकाबला जीतेगी? नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा और ऐसी खबरों के लिए सब्सक्राइब करिए हमारे यूट्यूब चैनल को।